हेलो स्टूदेंट्स, वेलकम तो आएग्जाम भी, सो एफो एग्जाम की स्पेशल सीरीज जो क्वांट की हमने स्टार्ट किया है, आज उसकी 17th क्लास है, सो अब से हम अरिथमेटिक कोशन देखेंगे, सो आज जो हमारा टॉपिक है, इस प्रॉफिट और लॉस, स्टूदें में आपको सबसे बेसिक चीज़ पता होगी, कि कॉस्ट प्राइस जिस पे हम खरीतते हैं, उसको बोला जाता है, सेलिंग प्राइस जिस पे हम सेल करते हैं, सो एक होता है मार्क प्राइस, MRP जिसको बोलते हैं, इसको लिस्ट प्राइस बोलते हैं, सो हम प्रॉफिट या तो आपको यह बताना है कि ट्रांसपोर्ट को छोड़के बाकी जगा पर कितनी सेव हुई है यानि कि आपको सिर्फ टेलेकोमिनेशन की बतानी है जो की नहीं बताई जा सकती क्योंकि आपको यहां दोनों की मिला के 20% पता है किसी एक की नहीं निकलेगे तो इसलिए इस कोश्टन का आंसर होना चाहिए कैनोट भी टेटर्माइट आप देखते हैं स्टुडेंट यह कोश्टन आपको दिया हुए लिस्ट प्राइज ओफ एन आर्टिकल इस 240 and a customer buys it for Rs. 120 after two successive discounts तो पहले कुछ कम किया गया है और फिर कुछ कम किया गया है जो पहना discount है वो है 20% का आपको second discount बताना है कितना दिया गया है तो दीखें यहां 240 का 20% जो है यानि कि 48 रुपीज कम किया होगा तो इसका मतलब 192 का हैं पे बेचा होगा उसके बाद एक और discount दिया गया finally इतने का बेचा है तो आप simply यहां से second discount निकाल सकते है कितना होगा तो यहां discount कितना है अब की बार 72 है किस पे है अब 192 पे है पहले जो discount था 20% वो किस पे था 240 पे अब जो value आगी उस पे अगला discount है तो discount कितना है आगे minus किया है 72 किस पे 192 पे तो यह हमारा answer आजाएगा इसको हम 12 पे cancel कर लेते हैं 12 6 और नीचे आजाएगा 12 1 जा 12 6 और finally आजाएगा 3 by 8 3 by 8 अगर आप solve करेंगे तो 37.5% इसका answer आजाएगा So student I hope यह question समझ में आया होगा आपको तो यह question same है next one इसका answer आप लोग बताएगे कि एक चीज का price जो है वो 960 लिखा हुआ है यह इसका MRP है लेकिन customer इसको buy करता है 540 में जिसमें पहला discount जो है वो है 10% का अब कोई value आएगी 10% कम करके उस पे फिर second discount दिया गया है K% यह आपको निकालना है तो इसका answer आप comment में बताएगे क्या आना चाहिए next question देखते है student the difference between discount of 40% on Rs.500 500 पे 40% अगर discount दे and two successive discount दे अगर हम 30K and 10% के on the same amount तो इन दोनों में difference कितना होगा तो यह तो clear है कि यह 40% है लेकिन जब दो लगाता discount दिये जाते हैं तो student आप इसकी एक short trick याद कर लेजिए अगर एहले A discount दिया जा रहा है और फिर B discount दिया जा रहा है और दो लगाता discount दिये जा रहा है तो उस case में जो आपका net discount होता है उसका एक formula आप याद रख लेजिए वो होता है A plus B minus AB by 100 जिसमें A जो है वो है आपका 30, B जो है वो है 10 तो अगर आप इसको solve करेंगे तो यह आपकी value आ जाएगी 40 minus 3, 37 और यह था 500 का 40% यह आया है finally 37% तो इन दोनों में जो difference आया है वो आया है 3% का तो 3% of 500 रूमें निकालना है जो की 15 रूपीज आ जाएगा तो इसका answer है 15 रूपीज तो आपको याद क्या रखना है जब 2 लगाता discount दिये जाते हैं तो net discount इस shortcut formula से आप जल्दी निकाल सकते हैं Okay student तो जो question मैंने आपसे पूचा है उसका answer आप comment में लिखके बताएं और profit and loss में अगर आपको किसी भी question में doubt है तो आप video के इंतर comment करके लिखें आपको जो part नहीं समझ बहाता या जो भी topic आपको difficult लगता है हम try करेंगे उसके उपर video बनाने का So student AFO का जो online course है यह हमारे पास available है आप देख सकते हैं इसका demo आपको हमारी website पे जिसमें हम लोग live classes भी लेते हैं और आपको यहाँ पे full length mock test मिलते हैं question मिलते हैं हजारों practice करने के लिए already जो आपकी recorded video है वो आपको मिलती है concept check question मिलते हैं तो आप एक बार इसका demo जरूर चेक करें अगर आपने यह नहीं लिया है तो so thank you so much students thanks for watching